Analysis video options for tomorrow में आपका स्वागत है। और आज भी NIFTY ने एक अच्छा अप मूवमेंट दिखाया है, मतलब कल की तरह उतना स्टीप जो है मूवमेंट नहीं था, बीच में कुछ देर मार्केट साइडवेज भी रही और फिर एक मूवमेंट देने के बाद फिर एक साइडवेज मूवमेंट देखने को हमें मिला। लेकिन दो दिन से जो लगातार मार्केट अप मूवमेंट दे रही है उसका कहीं ना कहीं असर है जीएसके का जो ओमिक्रॉन वेरिएंट के लिए जो वैक्सीन की जो न्यूज़ आई है उसकी वजह से मार्केट में एक पॉजिटिव जो है स्ट्रेंथ आपको दिखाई दे रही है दो दिन से। और इसका असर कितने दिन रहता है ये अभी अंदाज़ा लगाना पता नहीं है। और चलिए आज देखते हैं मार्केट में कैसा क्या मूवमेंट रहा, कल क्या कर सकते हैं क्या नहीं कर सकते हैं। तो चैनल पर जो सबसे पहली बार आए चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं जिससे कि आपसे ये वीडियोस मिस ना हो, क्योंकि ये डेली वीडियोस आपको मार्केट एंड होने पर आपको ये डेली वीडियोस में प्री मार्केट एनालिसिस की वीडियो या फिर जिस दिन मार्केट मूव कर रही है उस मूवमेंट का वीडियो मैं आपको बताता हूँ। बाकी जितने भी हमारे स्टूडेंट्स हैं Options Trading Course के, उन्होंने भी आज बहुत ही बेहतरीन प्रॉफिट्स बुक किए हैं। इवन दो मार्केट साइडवेज रही, रेंज बाउंड रही, उसमें भी उन्होंने अपने नॉलेज के बलबूते पर जो उन्होंने कोर्स से सीखा या फिर कहीं से भी सीख रहे हैं Options Trading के बारे में, पैटर्न्स के बारे में, उन्होंने एक अच्छे प्रॉफिट्स बुक किए हैं। तो जो मैं आपको Telegram चैनल पर भी शेयर करता रहता हूं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज है जो आप अभी स्क्रीन पे ब्लैक लाइंस देख पा रहे हैं, ये ब्लैक लाइंस हैं सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स जो मैं अपने एनालिसिस के हिसाब से डेली आपको नाइट में Telegram चैनल में प्रोवाइड करता हूं, जिसको आप एनालाइज कर सकते हैं, पेपर ट्रेड कर सकते हैं, मार्केट के मूवमेंट को प्रेडिक्ट कर सकते हैं, सपोर्ट और रेजिस्टेंस सीख सकते हैं। और ये तो सबसे पहले देख लेते हैं कल मैंने कौन से लेवल्स दिए थे NIFTY और bank NIFTY के लिए। तो ये हम आ गए अपने Telegram चैनल पे। ये हमारा Options For Tomorrow का Telegram चैनल है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये चैनल फ्री है, इसके अलावा हमारा कोई भी पेड ग्रुप नहीं है, कोई भी चैनल दूसरा नहीं है, सिर्फ एक ही चैनल है Telegram channel options for tomorrow, जिसका यूजर नेम है options for tomorrow without space. और इसमें ऑलरेडी 25,000 मेंबर्स ऐड हैं। ये चैनल बिल्कुल फ्री है, कोई भी चाहे इस चैनल को ज्वाइन कर सकता है इन इंपॉर्टेंट अपडेट्स के लिए। तो कल मैंने आपको ये नाइट में 10 बजे जो है आपको ये इंपॉर्टेंट लेवल्स दिए थे NIFTY और bank NIFTY के लिए, ये इंपॉर्टेंट लेवल्स थे। बाकी सुबह मैं आपको Gap Up या गैप डाउन जो होने वाला है उसका भी अपडेट दे देता हूँ Pre Open Market के हिसाब से। Pre Open Market कैसे चेक करते हैं, आप खुद कैसे जान सकते हैं मार्केट खुलने से पहले कि Gap Up होगा या गैप डाउन होगा, उस पर मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं जिसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा इस वीडियो के। और कोर्स के बारे में जो है जो वन ट्रिपल नाइन का सिर्फ और सिर्फ वन ट्रिपल नाइन का Options Trading का कंप्लीट डिटेल्ड कोर्स है पूरा ढाई घंटे का, उसके बारे में हम वीडियो के सबसे लास्ट में बात करेंगे। तो जो कोर्स में इंटरेस्टेड हैं, जो सीखना चाहते हैं, सीखने की इच्छा रखते हैं और सीख कर अपने ट्रेड्स लेना चाहते हैं, वो वीडियो में बने रहे। सबसे लास्ट में आपको मैं कोर्स के बारे में भी बताऊंगा। अभी देखते हैं NIFTY का आज का मूवमेंट, एक अच्छा मूवमेंट दिखाई दिया है, अप ट्रेंड थोड़ा थोड़ा टूट टूट कर हुआ है, लेकिन एक अच्छा मूवमेंट हमको अप की तरफ दिखाई दिया है, जो कि पिछले ऑलमोस्ट 10-12 दिन से जो है मार्केट डाउन थी और अब पिछले दो दिन से एक हमें अप मूवमेंट देखने को मिला है। तो मार्केट ने आपको यहाँ पे कहीं ओपनिंग दी और जैसे इस लेवल को ब्रेक किया तो ऊपर हमको देखिए कोई भी खतरा नहीं दिखा, तो यहाँ पे उसने एक अच्छा सपोर्ट लिया, ऊपर एक ब्रेक दिया, तो यहाँ पर हम एक कॉल की एंट्री कई सारे लोगों ने बनाई है और एक अच्छा प्रॉफिट आज दिखाया है। और यहाँ पर जैसे इसने इस लेवल को रेजिस्ट किया सेकंड कैंडल से, तो लोगों ने एग्जिट कर लिया। और उसके बाद यहां पे मार्केट ने थोड़ा सा साइडवेज मूव दिया, जिसकी वजह से यहां पे कुछ लोगों ने इस पैटर्न को देखकर जो है ये डबल टॉप पैटर्न देखकर एक पुट बाई किया है यहां पर, जिसने आपको प्रॉफिट दिया, लेकिन कुछ लोगों से बहुत या तो लेट हो गया या फिर उन्होंने जल्दी एग्जिट कर लिया रिवर्सल पैटर्न देख के। तो यहां पे एक इतने पॉइंट्स का आपको यहाँ पे डबल टॉप ने प्रॉफिट दिया है, जो 17400 के आसपास ब्रेकआउट मिला नेकलाइन का, और 17 मतलब 50 पॉइंट का आपको 7350 के तो 50 पॉइंट का यहाँ पे एक डबल टॉप का आपको सिर्फ जो है प्रॉफिट देखने को मिला है। कई सारे लोगों ने लिया भी, कुछ लोगों के स्टॉप लॉस हिट हो गए, कोई बात नहीं। और उसके बाद मार्केट ने फिर तुरंत यहां से ये जो आपको ग्रीन कैंडल की शेडो है, ये शेडो यही रिप्रेजेंट कर रही है कि सेलर्स ने यहां पे पूरा प्रेशर दिखाया था मार्केट को डाउन करने के लिए डबल टॉप के बाद, लेकिन बायर्स जो है वहां पे स्ट्रांग थे, जिन्होंने मार्केट को इस कैंडल को यहां ले जाके क्लोज किया। तो ये एक बुलिश मोमेंटम यहां पे देखने को हमें मिला, इसका मतलब। तो अगली कैंडल पे, और जब आपका ये लेवल यहां ब्रेक हुआ तो उसके बाद यहां से एक कॉल बनता था जिसने आपको ऑलमोस्ट लेवल तक पहुंचाया है, लेवल टच नहीं हुआ है। और कितना डिफरेंस है, लगभग 6 पॉइंट का डिफरेंस है, जो मैंने आपको यहाँ पे 45 का दिया था और यहाँ जो लेवल था वो 37 था, तो ऑलमोस्ट 8 पॉइंट का डिफरेंस था। मार्केट ने यहाँ से रिवर्स किया, तो यहाँ एक छोटा सा ही ट्रेड था, कोई बड़ा ट्रेड नहीं था कॉल का। और उसके बाद मार्केट ने डाउनफॉल दिया, लेकिन जब इस कैंडल ने आपको ब्रेकआउट दिया इस लेवल का, तो अगली किसी कैंडल ने आपको कंफर्मेशन नहीं दिया ब्रेकआउट का, तो अगली कैंडल आपकी तुरंत वापस रिवर्स हो गई अपवर्ड के लिए। तो यहां पे मार्केट साइडवेज रही, जहां पे मेरे पास बहुत सारे मैसेज भी आए कि सर मार्केट साइडवेज है, अब क्या करें, तो मैंने उनको इग्नोर करने के लिए ही सजेशन दिया। यहां पे मार्केट ने एक ठीक ठाक सपोर्ट लिया है, जिसकी ये कैंडल ने हाफ इसको क्लोज किया, अगली कैंडल ने इसके जो पुराने क्लोज का रेजिस्टेंस था, जो रेड कैंडल थी, उसको ब्रेक किया है। तो यहां से एक कॉल की एंट्री आप आराम से इनपुट कर सकते थे, जिसने आपको ये लेवल टच कराया है। और उसके बाद इस लेवल में भी थोड़ी सी कसर रह गई और सेवनटीन फोर सेवेंटी ऑलमोस्ट पहुंचा, मैंने आपको 1475 दिया था, तो 5 पॉइंट से पहले ही मार्केट ने यहाँ से रिवर्स लिया। तो आप अपनी पोजीशन को यहाँ पे एग्जिट कर सकते थे जब आपको यहाँ से रिवर्सल दिख रहा है। तो यहाँ से भी आपने एक ऑलमोस्ट एक अच्छा प्रॉफिट बुक कर लिया। तो थोड़े छोटे ट्रेड्स थे आज, कोई बड़ा मूवमेंट ट्रेड नहीं था। जैसे कल अगर हम मार्केट में देखें तो कल एक अच्छा मूवमेंट हमें अप साइड का देखने को मिला था, लेकिन आज उस तरीके का एक स्लीक जो है पूरा ट्रेड देखने, देखिए कल हमको एक बहुत अच्छा मूवमेंट अप ट्रेंड का दिखा था, लेकिन आज थोड़ा जिगजैग थी मार्केट और कंसोलिडेट भी हुई, रेंज बाउंड भी हुई। तो सेम चीज अगर हम देखें, कल एक्सपायरी भी है, खास ध्यान रखिएगा एक्सपायरी के दिन या तो कुछ बड़ा ही धमाका होगा या फिर मार्केट साइडवेज हो जाती है ज़्यादातर एक्सपायरी के दिन, आ, क्योंकि एक्सपायरी के दिन जो है सेलर और बायर के बीच में काफ़ी टफ फाइट होती है। तो अगर मार्केट हमको कहीं भी लेवल के बीच में ओपनिंग देगी तो हम ऑब्वियस सी बात है कि ये इस लेवल के बीच में ही मूवमेंट दे रही है, इसका मतलब कोई बड़ा मूवमेंट नहीं है, रेंज बाउंड है मार्केट, हम अब मार्केट ट्रेड को इग्नोर करेंगे।
अनटिल अनलेस किसी लेवल को वो ब्रेक करे और वहां पे सस्टेन करे और सपोर्ट ले अच्छा, तो फिर हम ऊपर की बाइंग के लिए जा सकते हैं कॉल के साथ। और अगर यही सेम चीज किसी लेवल पे अगर वो रेजिस्ट करती है, मान लीजिए गैप डाउन होता है या Gap Up होता है या फिर किसी भी लेवल जो मैं आपको Telegram पे प्रोवाइड कर दूंगा, तो आप चाहें तो Telegram ज्वाइन कर सकते हैं। सिंपल Telegram में जाके Options For Tomorrow सर्च करें और जो ये चैनल है जिसमें ऑलरेडी 25,000 मेंबर्स ऐड हैं, आप उस, उसको ज्वाइन कर सकते हैं फ्री में। उसके बाद अगर आप देख रहे हैं कि लेवल के आसपास कहीं पे अभी मार्केट अगर रेजिस्ट कर रही है, इस लेवल को ब्रेक नहीं कर पा रही है, या फिर अगर किसी एक कैंडल से ब्रेक होकर अगला कैंडल कंफर्मेशन नहीं दे रहा है और अगला कैंडल हमको डाउन मूवमेंट दे रहा है, तो फिर हम पुट के साथ एक एंट्री बना सकते हैं नेक्स्ट लेवल तक के लिए। और कोशिश करें कि मैं जो भी लेवल देता हूं, जिसमें मैंने 17405 दिया है, तो आप कोशिश करें कि 17400 या 17395 मीन्स 6-7 पॉइंट का आप मार्जिन लें और अपनी पोजीशन एग्जिट कर लें, जिससे कि कोई भी रिस्क ना रहे। क्योंकि यहां पे देखिए मार्केट ने 5 पॉइंट से ही रिवर्सल ले लिया, तो अगर आप इस पॉइंट तक के लिए ही वेट करेंगे तो आपको एक थोड़ा सा प्रॉफिट कम होगा जब आप यहां पे एग्जिट करेंगे। तो इसलिए कोशिश करें कि थोड़ा सा 5 से 10 पॉइंट NIFTY में जो है मार्जिन लेकर चलें। अब देख लेते हैं bank NIFTY में क्या रहा। बिल्कुल वैसी ही जिगजैग मार्केट रही, तो यहां तो लेवल के बीच में था, यहां भी लेवल के बीच में था। यहां मार्केट ने ब्रेक करने की कोशिश की लेकिन ब्रेक नहीं किया, अगली कैंडल ने यहां पे सपोर्ट लिया, तो यहां से एक कॉल की पोजीशन बन सकती थी जो आपको इस लेवल पे आप एग्जिट कर सकते थे। उसके बाद फिर से मार्केट साइडवेज रही, यहां से इसको ब्रेक किया देखिए, लेकिन अगली कैंडल ने इसको रिवर्स कर दिया। तो इस कैंडल में एक पुट की जो है, अगर आप इसको डबल टॉप भी देखें तो भी ये पैटर्न कोर्स में भी बहुत अच्छी तरीके से समझाया है। तो यहां से एक पुट की एंट्री बन सकती थी, या फिर आप इस रेजिस्टेंस के हिसाब से एक पुट की एंट्री बना सकते थे जिसने आपको ये लेवल यहां पे टच करा दिया। आप यहां पे एग्जिट कर लेते सिंपली, और इसी कैंडल में जो है रिवर्सल मिल गया आपको अप साइड के लिए। तो अगर आप यहां पे भी कहीं अप कॉल या फिर कॉल की पोजीशन बनाते तो फिर आपको एक अच्छा पैटर्न यहाँ पे देखने को मिलता। कई सारे लोगों ने पूछा सर ये डबल टॉप बना है लेकिन ये ब्रेक नहीं हुआ, नीचे को हमको नहीं देखने को मिला। अब आप ये देखिए, ये इसकी नेकलाइन है, अगर ये डबल टॉप है तो आपकी नेकलाइन ये हुई। अब नेकलाइन ब्रेक ही नहीं हो पाई है तो पुट का कोई चांस बना ही नहीं। या तो अगली कैंडल हमें यहां पर एक मूवमेंट दे देता इतना बड़ा, तो फिर हम पुट के लिए एक अच्छा मूवमेंट मान सकते थे नीचे के लिए। लेकिन अगली कैंडल ने तुरंत नेकलाइन से ही सपोर्ट लेके आपको ऊपर ले गई। यहां पर एक सपोर्ट लिया है नेकलाइन ने, सॉरी यहां पे प्राइस ने यहां पर भी ब्रेक करने की कोशिश की, लेकिन अगली कैंडल ने फिर से सपोर्ट ले लिया। तो जब तक कंफर्मेशन कैंडल हमको कंफर्मेशन नहीं देगी डाउन के लिए, तब तक हम ट्रेड कैसे ले सकते हैं पुट का। तो यहां पे हमको यह मिला कि ब्रेकआउट हुआ, लेकिन अगली कैंडल ने कोई कंफर्मेशन नहीं दिया क्योंकि अगली कैंडल ने रिवर्स कर दिया। तो यहां जब ब्रेकआउट मिला है, इस कैंडल के पुराने जो रेड कैंडल था उसका हाई ब्रेक हुआ, तो यहां पर एक कॉल हमारी एंट्री बनती थी जो आपको यहां पे इस लेवल तक लेके गई है और यहाँ पे जाके आपको रिवर्स मिला है पैटर्न यहाँ पे। तो जब आप चाहें तो यहाँ पे एग्जिट कर सकते थे, सबसे सेफ था। अगर आपने यहाँ होल्ड किया है, यहाँ एग्जिट किया है तो सबसे बेटर था। अगर लौट के भी वापस आप इस लेवल पे एग्जिट करते तो भी आपकी ट्रेड सक्सेसफुली प्रॉफिट में थी। अभी मार्केट टोटल साइडवेज है, तो सेम चीज bank nifty में भी रहेगी। अब देख लेते हैं प्रॉफिट्स आज के किस तरीके से रहे। बहुत सारे प्रॉफिट्स मेरे पास आए हैं, स्क्रीनशॉट्स 2.15 के 2000 का एक अच्छा प्रॉफिट है यहाँ पर। Today is my first profit, आज ही सुबह आपका कॉम्बो कोर्स लिया हूँ, 8 तक वीडियो देखा हूँ, ओके गुड। उसमें ऑलरेडी शायद 12 मॉड्यूल्स हैं टोटल, तो इन्होंने 8 मॉड्यूल्स देखे होंगे। बाद ट्रेड किया हूँ, इस समय 2500 लॉस में था आज ही, लेकिन आपका कोर्स उसको रिकवर करके 320 का प्रॉफिट दिया। दिल से शुक्रिया सर। अब धीरे धीरे डर को निकाल रहे हैं और मेरा Telegram में स्क्रीनशॉट शेयर करिएगा। बिल्कुल कर दिया सर। 1896 का एक अच्छा प्रॉफिट है। इन्होंने शायद पेपर ट्रेड किया है। पेपर ट्रेड करना बहुत अच्छी चीज़ है, प्रैक्टिस बहुत अच्छी चीज़ है। आप कुछ भी सीखते हैं, कहीं से भी सीखें, आप चाहे कोर्स से सीखें या कहीं से भी सीख रहे हैं, तो पेपर ट्रेड जरूर करें, जिससे कि आपको अपनी गलतियों के बारे में पता चले, आपने जो सीखा है वो सही है या गलत है, उसके बारे में आप जान सकें। गुरुजी प्रणाम, सेकंड डेज पेपर ट्रेड और प्रॉफिट सर आपके कोर्स का कोई जवाब नहीं सर, मैं आपको दिल से सैल्यूट करता हूं, thank you very much. 1412 का एक अच्छा प्रॉफिट है यहाँ पे, 625 का एक अच्छा प्रॉफिट है। आफ्टर योर क्लास जय हिंद गुरुजी, आज के लिए बहुत प्रॉफिट हो गया है। 5600 का एक अच्छा प्रॉफिट है और कोर्स बहुत फ़ायदा हुआ गुरुजी। 13,600 का एक अच्छा प्रॉफिट, 497 वेरी गुड, और 1035 का एक अच्छा प्रॉफिट है। Whenever the price trigger the number should be in green, every traders dream. Thank you Guru, it's good. और अच्छा, ये इनका शायद पुराना प्रॉफिट इन्होंने कल शेयर किया था, आज का इनको 1089 का प्रॉफिट है, कल इनका 600 का। तो ये नॉलेज का यही फ़ायदा है कि आपको रेगुलर प्रॉफिट्स मिल रहे हैं, आप स्टडी कर रहे हैं, आपको रेगुलर प्रॉफिट्स मिल रहे हैं, क्योंकि आपका नॉलेज है। इसमें हम किसी के भरोसे नहीं बैठे हैं, किसी के टिप के भरोसे नहीं बैठे हैं कि वो जब बोलेगा तब हम एग्जिट करेंगे, तब ओपन करें। आप सब कुछ आपके हाथ में है, आपका नॉलेज है, आपकी एंट्री है, आपकी एग्जिट है, आपका प्रॉफिट है। सुबह की चाय वो भी मलाई मार के, <laughs> वेरी गुड। 3200 का एक अच्छा प्रॉफिट है, थैंक यू सर, आपका कोर्स की वजह से प्रॉफिट हुआ। 12,000 का एक अच्छा प्रॉफिट, 3000 का thank you sir, second profit after course. 13,600, तो सेम ये शायद 2200 का एक अच्छा प्रॉफिट है और 23,400 का एक अच्छा प्रॉफिट यहाँ पर। और इन्होंने पिछला मुझे मैसेज किया था कि टुडे प्रॉफिट सर total profit 1,22,000 in just 10 days, लगभग ऑलमोस्ट एक अच्छा प्रॉफिट्स बुक कर रहे हैं। यहाँ पर भी एक अच्छा प्रॉफिट है 6,000 6500 का, और ये भी एक अच्छा प्रॉफिट है। आपका कोर्स में बहुत दम है, थैंक यू वेरी मच, आप नॉलेज ले रहे हैं, अच्छी चीज़ है। 1100 का प्रॉफिट। तो इस तरीके से प्रॉफिट्स मेरे पास बहुत सारे आते रहते हैं, डेली स्क्रीनशॉट्स लोग भेजते हैं। Hello sir, this is my first profit after your course, I am house wife, बहुत लॉस के बाद फाइनली प्रॉफिट बुक दिखा, गुड। 670, वो मॉर्निंग के 500 लॉस के बाद की recovery within one lot only, अभी प्रैक्टिस चल रही है, वेरी गुड।
1.9 के का एक अच्छा प्रॉफिट है सर। उन्होंने दोस्तों पेशेंस के साथ पोजीशन को होल्ड करके रखा, फाइनली प्रॉफिट ही मिल गया। 1300 का एक अच्छा प्रॉफिट है, 3000 का एक अच्छा प्रॉफिट है, 665 का एक अच्छा प्रॉफिट है। Good start, first profit after your course, thanks a ton. Five forty and seventeen hundred, almost twenty two twenty three hundred का एक अच्छा profit. Please edit on YouTube video कर दिया है सर मैंने। और यहाँ पर भी एक अच्छा प्रॉफिट है। ये आपके सब आपके कोर्स का रिजल्ट है, लेकिन अभी भी सीखने के लिए बहुत कुछ है। Very good. और ये आज इन आज का इनपुट। जिस तरीके से प्रॉफिट्स लोग सीख रहे हैं, लगातार प्रॉफिट्स आते रहते हैं, मैं शेयर करता रहता हूँ जिससे कि बाकी लोग भी इससे मोटिवेट होते रहें। आप देख लेते हैं कोर्स के बारे में जो लोग वेट कर रहे हैं कि कोर्स आपको कैसे मिलेगा। सिंपल आप कोर्स के लिए हमारी वेबसाइट पर जा सकते हैं optionsfortomorrow.com। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा इस वीडियो के। तो वेबसाइट पर जाने के बाद आपको यहाँ पे ओएफटी लर्निंग कोर्स के डिटेल दिए हुए हैं कि कोर्स में क्या क्या टॉपिक्स कवर्ड हैं। What is options trading explain with real real world example, how profits are made in options trading, important terms जो यूज होते हैं जैसे in the money, at the money, out the money, सब क्या होता है। ऑप्शन ग्रीक्स जो बहुत सारे लोग नहीं जानते, theta, gamma, decay, delta decay, vega decay, chart reading कैसे करते हैं, कैंडल्स को कैसे समझें, कैंडल्स क्या हैं, कैंडल्स कैसे बनती हैं, टेक्निकल एनालिसिस कैसे करें, चार्ट को कैसे यूज करें, टूल्स को कैसे यूज करें। जैसे आप देख पा रहे हैं अभी मैं स्क्रीन पे जैसे इन टूल्स का यूज कर रहा हूं, इनको सबको कैसे यूज करते हैं, ये सब कुछ इसमें कवर्ड है। बाकी जैसे मैंने कुछ पैटर्न्स के बारे में बताया, कैंडल कैंडल स्टिक के जो पैटर्न्स हैं वो नाइन टाइप के कैंडल स्टिक पैटर्न्स भी मैंने समझाए, जिनका आप आठ चार्ट पैटर्न्स है, जैसे मैंने अभी डबल टॉप की बात की, इस तरीके के आठ चार्ट पैटर्न्स हैं। तो ऑलमोस्ट टोटल नाइन एट सेवनटीन ऐसे पैटर्न्स हैं जिनको देख के आप मार्केट के मूवमेंट को एनालाइज कर सकते हैं, प्रेडिक्शन कर सकते हैं। पांच बेस्ट इंडिकेटर्स हैं जो आपको हेल्प कर सकते हैं स्टार्टिंग में <coughs> सॉरी किसी भी मूवमेंट को एनालाइज करने के लिए कि इसके बाद क्या हो सकता है, कैसे मार्केट ओवरबॉट या फिर ओवरसोल्ड जोन में है। कुछ ट्रेडिंग साइकोलॉजीज के बारे में मैंने बात की है जिससे आप अपने इमोशंस पे कंट्रोल नहीं कर पाते। कुछ लोग प्रॉफिट हो जाता है तो और प्रॉफिट करने के चक्कर में लॉस कर लेते हैं, या फिर लॉस हो जाता है और उसको रिकवर करने के चक्कर में बहुत सारा लॉस हो जाता है। इन चीज़ों को कैसे रोकें, कैसे कंट्रोल करें। सबसे लास्ट में आपको दिया ट्रेड स्ट्रैटेजीज भी हैं जिसको आप अप्लाई करके इन चीज़ों को सीखने के बाद सबसे पहले पेपर ट्रेड जरूर करें, कम से कम पंद्रह दिन, दस से पंद्रह दिन पेपर ट्रेड जरूर करें, जिससे कि आप जो सीख रहे हैं उसका आप एनालिसिस देख सकें मार्केट में किस तरीके से आपकी प्रेडिक्शन सही हो रही है या फिर गलत हो रही है। कोर्स का टोटल ड्यूरेशन 2.5 आवर्स का है, 12 मॉड्यूल्स हैं, इसमें 14 वीडियोस हैं जिनको आप देख के कोर्स को डाउनलोड कर देंगे और आप जितनी बार चाहें उतनी बार स्टडी कर सकते हैं कोर्स को। कोर्स का एक्चुअल प्राइस 2499 था, बट अभी ये डिस्काउंट पे चल रहा है, लगातार चले जा रहा है। लोगों की रिक्वेस्ट आ रही है कि सर प्राइस मत बढ़ाइए, तो अभी वन ट्रिपल नाइन पे है। अभी ये चेंज होगा, कब होगा, आज या फिर कल जब भी हो जाएगा, ये टू फोर नाइन नाइन वापस हो जाएगा प्राइस। तो आप अगर इस कोर्स को लेना चाहते हैं, आप सिंपल ज्वाइन कॉम्बो कोर्स पे क्लिक कर सकते हैं और उसके बाद पेमेंट के पेज पे जाके अपना पेमेंट प्रोसीड कर सकते हैं। यहाँ पे ईमेल और अपना फ़ोन नंबर इनपुट करके आप पेमेंट प्रोसीड कर सकते हैं। आप जैसे ही पेमेंट प्रोसीड करेंगे, पेमेंट के सारे ऑप्शन आपको मिलेंगे, क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड, जो भी आप यूज़ करना चाहें, फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम, किसी से भी आप पेमेंट कर सकते हैं। पेमेंट करने के बाद आपके कोर्स की जिप फाइल डाउनलोड होगी। अगर किसी एरर की वजह से आपकी जिप फाइल डाउनलोड नहीं होती, कोर्स डाउनलोड नहीं होता, तो सिंपली आपको ये व्हाट्सएप का नंबर है, आपको इस व्हाट्सएप नंबर पे अपने पेमेंट का स्क्रीनशॉट और अपना ईमेल आईडी आप मैसेज करिए, आपको कोर्स डाउनलोड करने का डायरेक्ट लिंक मिल जाएगा वहां से। और फिर उसको कोर्स को डाउनलोड करके आप सिंपली है, अभी फ्राइडे है, सैटरडे है, आप ये तीन चार दिन अच्छी तरीके से उसको स्टडी कर सकते हैं। उसके बाद पे, पेपर ट्रेड करके प्रैक्टिस कर सकते हैं और अपनी नई शुरुआत शुरू कर सकते हैं। Thank you very much guys, कल फिर मिलते हैं एक्सपायरी के दिन एक नई वीडियो के साथ। Thank you very much.